नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में यहाँ पर मैं जो मैच कवर करूँगा वो है E C S T ten Prayag का तैंतीसवां मुकाबला, जो यहाँ पर खेला जाने वाला है team BCC versus team PSM के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि दोनों टीम की ओर से ओपन कौन से प्लेयर्स करेंगे, कौन से प्लेयर्स डेथ ओवर्स में बॉलिंग कराएंगे, कौन सा प्लेयर जैकपॉट रहेगा, किस प्लेयर को आप लोग हेड टू हेड में ट्राई कर सकते हैं और किस प्लेयर को आप लोग जेल में ट्राई कर सकते हैं। तो ये सारी जानकारियाँ आपको मैं वीडियो के अंदर प्रोवाइड कराने वाला हूं, तो इसलिए वीडियो को पूरा वॉच करिएगा और बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। और अगर आप लोग इस मैच में कुछ अर्न करना चाहते हैं तो वीडियो को कंप्लीट वॉच करिएगा और एक बेहतर टीम बनाने की कोशिश करिएगा। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, जो भी मेरी फाइनल टीम होगी इस मैच से रिलेटेड आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे बता दूंगा बिल्कुल फ्री में। हमारे टेलीग्राम चैनल पर करेंटली भी चार हज़ार से ज़्यादा मेंबर्स ऑलरेडी हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो फ्री टीम्स का प्रॉफिट उठा रहे हैं। तो आप लोग भी हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो जो इसका जो लिंक है वो मैंने आपको कमेंट सेक्शन में दे रखा है, तो आपको कमेंट सेक्शन में जाना है। कमेंट सेक्शन में जो सबसे पहले नंबर पे कमेंट होगा, जो सबसे टॉप पर कमेंट होगा, जो कमेंट पिन किया गया होगा वो मेरे चैनल का लिंक होगा, जिस पर क्लिक करते ही सीधा आप लोग हमारे चैनल पर पहुंच जाएंगे और बाकी मेंबर्स की तरह फ्री टीम्स का प्रॉफिट उठा पाएंगे। अगर लिंक वर्क ना करे तो कमेंट में आपको चैनल का नेम भी मिल जाएगा, जिसको सर्च कर कर भी आप लोग हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। बाकी जो भी मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगी, तो इसलिए हमारे टेलीग्राम चैनल को जाके ज़रूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है और आपके लिए बिल्कुल फ्री भी। बाकी अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और पास में जो घंटा है उसको ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लेना, ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है और आपके लिए बिल्कुल फ्री भी, तो ज़रूर ये काम कर लेना। तो यहाँ पर मैं आपको दोनों टीम्स का एक बार प्रीव्यू दिखा देता हूँ। तो जी जो टीम यहाँ पर बीसीसी है वो अभी थर्ड पोजीशन पर है, जबकि जो टीम यहाँ पे पीएसएम है वो अभी फोर्थ पोजीशन पर है। तो आप इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो टीम बीसीसी है वो थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग टीम है पीएसएम के मुकाबले। बीसीसी ने इस मुकाबले में छः मैचेस खेले हैं, जिसमें से वो दो ही मैच जीते हैं और चार मैच हारे हैं, जबकि यहाँ पे प्रयाग ने यहाँ पर छः मुकाबले खेले हैं, जिसमें से वो ओनली दो मैच जीत पाए हैं। तो दोनों टीम्स ने अभी तक छः छः मुकाबलों में से दो दो मुकाबले जीते हैं। जब लास्ट टाइम ये दोनों टीम्स आपस में टकराई थी तो यहाँ पे प्रयाग स्पार्टन्स ने बीसीसी को सात विकेट से हरा दिया था। तो आज हो सकता है कि जो टीम बीसीसी है वो इस बात का यहाँ पर रिवेंज ले और प्रयाग स्पार्टन्स को भी आज वो सात विकेट से हरा दे। अगर मैं बात करूं वेदर की, तो वेदर काफ़ी ज़्यादा बेकार रहने वाला है, अठहत्तर परसेंट चांसेस हो सकते हैं इस मैच में रेन के, तो इसीलिए मैच में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मत करिएगा, कम ही करिएगा, क्योंकि मैच कैंसिल या फिर ओवर्स कम करने के चांसेस ज़्यादा हैं। अगर मैं बात करूं विकेट की, तो जो वाइने क्रिकेट ग्राउंड की विकेट है वो बैट्समैन बॉलर्स दोनों को मदद करती है। तो यहाँ पर आप जो टीम क्रिएट करें एक वो बैलेंस टीम क्रिएट करें, यानी ऐसी टीम क्रिएट करें जिसमें आप बैट्समैन बॉलर्स दोनों को मौका दें।
एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर यहाँ पर लगभग अस्सी नब्बे के आसपास है। जो भी टीम चेस करती है वो चालीस परसेंट चांसेस हैं उसके खाली विन करने के, यानी दस मैचेस अगर होंगे तो चार मैचेस ही चेस वाली टीम विन कर पाएगी। तो अगर मैं बात करूं बीसीसी के प्लेइंग इलेवन की, तो इनकी ओर से जावेद इकबाल, रविंद्र सिंह बिष्ट, साला क्लीन मुख्तर, जाहिद महमूद, इमरान उल हक, मोहम्मद नबील, महमूद जुबैर, प्रताप जगताप, अली वकर, वसीम खान, सौरभ काकारिया आपको खेलते हुए नजर आएंगे। अगर मैं बात करूँ उनके लास्ट मुकाबले की, तो लास्ट मुकाबले में आपने यहाँ पर देखा कि जो टीम पीएसएम थी, प्रयाग स्पार्टन मोबिलाइजर थी, उसने बीसीसी को सात विकेट से हरा दिया था। तो इनकी टीम ने बहत्तर रन बनाए थे सात विकेट पर, जहां पर सकलान मुख्तर ने यहाँ पर पाँच रन बनाए, जावेद इकबाल ने चौबीस रन की पारी खेली अठारह गेंदों पर, जाहिद महमूद जीरो रन पर आउट हो गए। नंबर तीन पे आए मोहम्मद जुबैर जिन्होंने एक रन बनाया, प्रताप जगताप ने सात रन, नबील ने यहाँ पर अच्छी पारी खेली बारह गेंदों पर सत्रह रन, not out भी रहे, इमरान उल हक तीन रन और यहाँ पर अली बकर एक रन बना पाए। तो इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन है वो यहाँ पर सकलेन मुख्तर हैं, जावेद इकबाल हैं, जाहिद महमूद रहने वाले और यहाँ पे महमूद जुबैर रहने वाले हैं। तो ये चार प्लेयर जो हैं वो बैटिंग सेक्शन से आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे इनकी टीम की ओर से। अगर मैं बात करूं उनकी टीम की बॉलिंग की, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि काकारिया ने दौर में बारह रन दिए, विकेट नहीं निकाले। रविंद्र सिंह बिष्ट ने दौर में तेरह रन दिए, विकेट नहीं निकाले। अली बकर ने दौर में बारह रन दिए, एक विकेट निकाला। वसीम खान ने एक ओवर में नौ रन देके एक विकेट निकाल लिया। मुख्तर ने भी यहाँ पर एक ओवर की बॉलिंग कराई, सोलह रन दिए। और यहाँ पर जावेद इकबाल जो कि इनके कैप्टन है, उन्होंने अपना दूसरा ओवर करा रहे थे और दस रन दिए थे। तो इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बॉलर्स रहेंगे वो यहाँ पे काकारिया, वकर और यहाँ पे जावेद इकबाल, ये तीन बॉलर्स इनकी ओर से काफ़ी ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अब मैं बात करूं प्रयाग स्पार्टन्स की, तो उनकी ओर से सुरेश करमबोनिया, अशोक कुमार रेड्डी, नवीन पुरंदर, सिद्धार्थ शर्मा, सागर एमडी, सहदत हुसैन मनी, पदरू वैभव नुकदार, अरुण कोंदा, प्रसाद रामचंद्रन, अल महमूद, अजहर आलम आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। तो उनकी जो टीम है वो हार के आ रही है अट्ठावन रनों से अपने पिछले मुकाबले में। इनकी टीम सड़सठ रन बना पाई थी, मात्र एक सौ पच्चीस इनको चेस करने थे। तो इस मुकाबले में सागर एमडी सादत हुसैन ने यहाँ पर दो रन की पारी खेली थी। सुरेश कुरमबोइना जो कि इनके टीम के कैप्टन है ओपन करने आए तो डक पर आउट हो गए। नंबर तीन पे वैभव आए जो कि डक पर आउट हो गए। नंबर चार पे अशोक कुमार रेड्डी आए जिन्होंने चार रन बनाए। सिद्धार्थ शर्मा ने चार रन बनाए। अरुण कोंडा डक पर आउट हो गए। नवीन पुरंदर ने पंद्रह रन की पारी खेली। अल महमूद ने सत्रह गेंदों पर तेईस रन बनाए, दो चौके लगाए और not out भी रहे। तो ये काफ़ी अच्छी पारी खेले अपनी टीम के लिए। तो इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन है वो यहाँ पर रहने वाले हैं सागर अहमद हुसैन, सुरेश नोकदकार, उसके अलावा यहाँ पे अशोक कुमार रेड्डी। तो ये चार प्लेयर्स जो है वो इनकी ओर से आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे बैटिंग सेक्शन से। बाकी अगर मैं बात करूँ यहाँ पर बॉलिंग की, तो यहाँ पर देख सकते हैं अशोक कुमार रेड्डी ने यहाँ पर दो ओवर में चौबीस रन दिए, विकेट एक भी नहीं निकाला। अल महमूद ने दो ओवर में तेईस रन दिए, इन्होंने भी विकेट नहीं निकाला। अजहर आलम ने दो ओवर में सत्रह रन दिए, ये भी एक विकेट नहीं निकाल पाए। कपिल कुमार ने दो ओवर में बत्तीस रन दिए, इनको भी विकेट नहीं मिले और सुरेश को भी यहाँ पर विकेट नहीं मिले। तो उनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बॉलर्स होंगे वो यहाँ पर अशोक कुमार रेड्डी, अल महमूद और अजहर आलम और यहाँ पे सुरेश। तो ये चार बॉलर्स जो हैं वो इनकी ओर से आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे।
एक बार मैं फिर से आपको दोनों टीम्स के टॉप प्लेयर्स के बारे में बता देता हूं। तो पहला नाम यहाँ पर निकल के आएगा जावेद इकबाल का, जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म फास्ट बॉलिंग कराते हैं अपनी टीम बीसीसी के, वो कैप्टन भी हैं। अभी तक टूर्नामेंट में इन्होंने प्रयाग स्पार्टन्स के खिलाफ चौबीस रन बनाए थे, जो लास्ट मुकाबला इन्होंने खेला था। सौरभ ककारिया की मैं बात करूं, की बॉलर है अपनी टीम के, left arm medium pace bowling कराते हैं। इन्होंने एक भी विकेट अभी तक नहीं निकाले जो लास्ट हेड टू हेड मुकाबले हुए थे इनके। तो एक अच्छी इकोनॉमिकल स्पेल ये डाल सकते हैं और विकेट टेकर बॉलिंग कराते हैं, लेकिन जो ये टीम है इनके खिलाफ इनके विकेट्स गिराने के चांसेस कम है। अरुण कोंदा की मैं बात करूं, राइट हैंड बैट्समैन है, right arm medium pace bowling कराता है प्रयाग स्पार्टन्स के लिए और अपनी टीम के लीड भी कर रहे हैं, कैप्टन भी, और टूर्नामेंट में इनके अट्ठाईस रन हैं जो लास्ट मैच इन्होंने बीसीसी के खिलाफ खेला था। अल महमूद की मैं बात करूँ तो ये भी प्लेयर काफ़ी अच्छा है, राइट हैंड बैट्समैन है, right arm medium pace bowling कराता है प्रयाग के लिए और विकेट टेकर बॉलर हो सकता है बीसीसी के खिलाफ। अगर बात की जाए best choices for captain and vice captain, तो आप लोग कैप्टन जावेद इकबाल को बना सकते हैं, अरुण कोंदा को बना सकते हैं। दोनों पिक्स आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं। वाइस कैप्टन अल महमूद या सौरभ काकारिया। एक्सपर्ट एडवाइस मेरी यही रहेगी कि जो जावेद इकबाल है वो ग्रेट ऑप्शन आपके लिए रहने वाले हैं कैप्टनसी के लिए स्मॉल लीग में। सिद्धार्थ शर्मा और वसीम सरदार खान आपके लिए जीएल के लिए पंट प्लेयर साबित हो सकते हैं, तो इनको जीएल में ज़रूर ट्राई करना। जो बेस्ट कॉम्बिनेशन रहेगा वो one wicket keeper, three batsman, four allrounders, three bowlers का रहेगा। अगर बात की जाए इस मुकाबले में कौन सी टीम विन करेगी, तो यहाँ पर बीस सीसी के मैच जीतने के चांसेस ज़्यादा रहने वाले हैं। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो अभी तक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो इसीलिए आपने अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। पास में जो घंटा है उसको ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है और आपके लिए बिल्कुल फ्री भी, तो ज़रूरी काम कर लेना। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, जो भी मेरी फाइनल टीम होगी और जो भी मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी, जिस टीम के साथ मैं खुद कॉन्टेस्ट ज्वाइन करूंगा, वो टीम अगर आप लोग चाहते हैं आपको बिल्कुल फ्री में मिले तो उसके लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जहां पर करेंटली भी चार हज़ार से ज़्यादा मेंबर्स हो चुके हैं। तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको जो लिंक है वो कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। आपको कमेंट सेक्शन में जाना है, कमेंट सेक्शन में जो सबसे टॉप पर कमेंट हो, जो कमेंट पिन किया गया हो, जो कमेंट सबसे पहले नंबर पर हो वो मेरे चैनल का लिंक होगा, जिस पर क्लिक करते ही सीधा आप लोग हमारे चैनल पर पहुंच जाएंगे और बाकी मेंबर्स की तरह आप लोग भी फ्री टीम्स का प्रॉफिट उठा पाएंगे। तो ज़रूर ये काम कर लीजिएगा, चैनल से जुड़ जाएगा, क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है और आपके लिए बिल्कुल फ्री भी। तो दोस्तों मैं चलता हूँ ड्रीम इलेवन की ओर, जहाँ पर आपको कमाल की head to head team create करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले बात करता हूँ आपसे विकेट कीपर सेक्शन की। तो यहाँ पर आपके सामने दो से चार पिक जो हैं वो आपको नज़र आ रही होंगी। तो लेकिन यहाँ पे जो सबसे सेफेस्ट पिक रहेगी वो यहाँ पर आपके लिए विकेट कीपिंग से नबील रहने वाले हैं। देखिए रीज़न सिंपल सा है, बैटिंग ऑर्डर इनका काफ़ी नीचे है लेकिन बैटिंग करते हैं। टूर्नामेंट में कुछ मैचेस में इन्होंने ओपन भी किया है, नंबर चार या पाँच पर भी इनको प्रमोट किया जा सकता है। तो इनसे सेफ ऑप्शन आपके लिए विकेट कीपिंग में कोई भी रहेगा नहीं, तो इसीलिए आपको यहाँ पर safe head to head team या फिर जेल की टीम हो, आपको यहाँ पर नबील को ही ट्राई करना है।
बैटिंग सेक्शन में हम लोग यहाँ पे शाकिब को ट्राई करेंगे। इनको लेने का रीज़न सिंपल सा, एक तो ओपन करने आते हैं, प्लस ये टूर्नामेंट में बॉलिंग भी करा रहे हैं। किसी मैच में दो दो ओवर का स्पेल करा चुके हैं, किसी मैच में इन्होंने एक ओवर का स्पेल कराया, लेकिन बॉलिंग कराते ज़रूर हैं, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा यहाँ पर हम वी नोकदकार को अपनी टीम में ट्राई करेंगे, जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं। उसके अलावा जाहिद महमूद को लेंगे, जो कि अपनी टीम के कैप्टन है और सबसे बड़ी बात जो ये प्लेयर है वो नंबर तीन पे आके या चार पे आके अच्छी खासी बैटिंग कर सकता है, लेकिन जो लास्ट दो मैचेस हुए थे यहाँ पर वो बहुत ही बुरी तरीके से ये फ्लॉप हुए थे, लेकिन इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, किसी भी मैच में अच्छी पारी खेल सकता है। तो यहाँ पर हमें अपनी टीम में तीन मेन बैट्समैन को ट्राई कर लिया है। ऑलराउंडर सेक्शन में हम यहाँ पर जावेद इकबाल को अपनी टीम में ट्राई करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर अपनी टीम के लिए ओपन भी करेगा, साथ में डेथ ओवर में बॉलिंग कराता है, बेस्ट चॉइस रहेगी हमारे लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी। अगर आप यहाँ पे आर सिंह बिस्ट को लेना चाहते हैं तो अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं। ये देखिए कंप्लीट दो ओवर की बॉलिंग कराते हैं, लेकिन ये यहाँ पर विकेट निकाल के नहीं दे पा रहे हैं, यानी ये विकेट्स इनको बिल्कुल भी नहीं मिल रहे हैं, पता नहीं कैसी बॉलिंग ये करा रहे हैं, और जब इनकी बैटिंग आती है तो ये बैटिंग भी नहीं कर पा रहे हैं बिल्कुल सही से, तो एकदम फ्लॉप प्लेयर है अभी के लिए। बाकी आज हो सकता है कि कुछ बड़ा काम कर जाए, तो आप अगर इनको ट्राई करना चाहते हैं कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर हम ए महमूद को लेंगे, जो कि बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं लास्ट दो मैचेस से। उसके अलावा यहाँ पर एस रेड्डी पिछले मुकाबले में खेले नहीं थे, तो इस मुकाबले में बहुत ही ज़्यादा चांसेस रहेंगे कि खेल सकते हैं, और अगर खेलें तो आप इनको ज़रूर भी करिएगा। बाकी यहाँ पर मैं एक कोंदा को अपनी टीम में ट्राई करूँगा, जो कि बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं और पिछले मैच में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे के आ रहे हैं। बाकी अगर आप यहाँ पर लेना चाहते हैं तो आर सिंह बिस्ट को ले सकते हैं, क्योंकि इनके अलावा और कोई चॉइस यहाँ पर इंपॉर्टेंट रहेगी नहीं। बाकी यहाँ पर अगर एस रेड्डी खेलते हैं तो यहाँ पर मैं अपनी टीम में एस रेड्डी को ज़रूर ट्राई कर लूँगा। बॉलिंग की मैं बात करूं तो यहाँ पर देखिए आपके लिए अली बकर मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक करेंगे, आपको यहाँ पर इनको भी करना है। अगर यहाँ पर ए फरहाद खेलते हैं तो ये बहुत ही अच्छा बॉलर रहने वाला है, विकेट टेकर बॉलर, इसको ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा। उसके अलावा यहाँ पर ए रेड्डी को हम लोग ट्राई करेंगे, और बाकी हमारे पास आठ क्रेडिट में यहाँ पर एस काकारिया बचेंगे, जो कि बहुत ही कमाल की बॉलिंग कराते हैं अपनी टीम के लिए, विकेट टेकर बॉलर हैं। एक मुकाबले में इन्होंने चार विकेट निकाले थे, तो किसी भी मैच में ये फिर से दो से तीन विकेट आराम से निकाल सकते हैं, तो इनको आप लोग ज़रूर अपनी टीम में ट्राई करेगा। तो टोटल यहाँ पर मैंने थ्री बॉलर्स लिए हैं। बाकी अगर यहाँ पर एक पिक देखी जाए जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगी वो मैं आपको बता देता हूँ कौन सी पिक रहने वाली है। यहाँ पर जो पिक है वो है सुरेश बाबू की। देखिए अगर ये यहाँ पर आर सिंह बिस्ट को ड्रॉप करके आप लोग इनको यहाँ पर ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि जो पिछला मुकाबला था वहाँ पर ये ओपन भी करने आए थे, तो दो ओवर की इन्होंने बॉलिंग भी करवाई थी, तो आप चाहें तो इनको ट्राई कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार की जो ये टीम है वो मैंने क्रिएट की है। अपनी इस टीम में मैं बता देता हूँ आपको, मैंने छः प्लेयर्स जो लिए हैं वो यहाँ पर बीसीसी के लिए हैं, क्योंकि बीसीसी टीम थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग टीम है पीएसएम के मुकाबले। और कॉम्बिनेशन की मैं बात करूँ तो मैंने one wicket keeper, three batsman, three allrounders और फोर बॉलिंग ऑप्शंस के साथ अपना कॉम्बिनेशन क्रिएट किया है। हमारी इस टीम में मैंने पंट प्लेयर्स के तौर पे सुरेश बाबू को ट्राई करके रखा है।
अगर आप इनको नहीं लेना चाहते तो इनकी जगह पर आप लोग आराम से आर सिंह बिस्ट को ले सकते हैं, लेकिन एक पंट प्लेयर आपको ज़रूर अपनी टीम में रखना चाहिए जो कि आपको वन साइडेड विन कराने में बहुत ही अच्छे तरीके से हेल्प कर सकता है। तो एक बार मैं आपको अपनी टीम का प्रीव्यू बता देता हूँ, उसके बाद मैं बात करूँगा कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बनाए। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में मैंने नबील को लिया है जो कि टूर्नामेंट में ओपन भी किए हैं, लेकिन कुछ मैचेस से इनको नंबर पाँच या छः पर भी भेजा गया, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, किसी भी मैच में इसका बैटिंग ऑर्डर प्रमोट किया जा सकता है। तो सेफ विकेट कीपर में आपको नबील की ही पिक मिलेगी। उसके अलावा बैटिंग सेक्शन में मैंने यहाँ पर शाकिब को लिया जो कि अपनी टीम के लिए ओपन करते हैं, साथ में दो ओवर की स्पिन बॉलिंग भी करवा सकते हैं। जाहिद महमूद को लिया जो कि अपनी टीम के कैप्टन है, अपना बैटिंग ऑर्डर कभी भी प्रमोट कर सकते हैं, ज़्यादातर ये नंबर तीन या चार पर आपको बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। उसके अलावा यहाँ पर मैंने वी नक को दकर को अपनी टीम में ट्राई किया जो कि आपको ओपन करते हुए भी नजर आ सकते हैं और नंबर तीन पर भी बैटिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में मैंने जावेद इकबाल को रखा है, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाला है, अपनी टीम को लीड कर रहा है, साथ में बहुत ही अच्छे तरीके से ये परफॉर्मेंस दे रहे हैं और ओपन भी करते हैं, किसी किसी मैच में दो ओवर की बॉलिंग भी करवाते हैं। उसके अलावा मैंने यहाँ पर एक ओंदा को ट्राई किया है और यहाँ पर मैंने ए महमूद को ट्राई किया है। ये दोनों ऑलराउंडर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किसी भी मैच में ये बड़ा काम कर सकते हैं और आपको दो सौ या सौ पॉइंट आराम से दिला सकते हैं। बाकी बॉलिंग सेक्शन में मैंने यहाँ पर इसका कार्य को रखा जो कि विकेट टेकर बॉलर हैं अपनी टीम के लिए। अली बकर को रखा जो ये भी विकेट टेकर बॉलर है, पर इनके ओवर कभी भी कट किए जा सकते हैं, इनको हमेशा एक ओवर या दो ओवर बॉलिंग मिलती है और ज़्यादातर इनके ओवर्स कट किए जाते हैं। उसके अलावा यहाँ पर मैंने ए रेड्डी को रखा जो कि कंप्लीट अपने दो ओवर का स्पेल कराते हैं और विकेट टेकर बॉलर है। उसके अलावा मैंने यहाँ पर सुरेश बाबू को एक साथ डिफरेंशियल पिक के तौर पर रखा हुआ है क्योंकि पिछले मैच में ये ओपन भी करने आए थे और इन्होंने कमाल की बॉलिंग भी की थी, हालांकि विकेट नहीं मिला था लेकिन अच्छी बॉलिंग की थी। कैप्टन वाइस कैप्टन देखिए यहाँ पे जावेद इकबाल सबसे सेफ पिक रहेंगे, वाइस कैप्टन यहाँ पर ये महमूद रहेंगे। बाकी आप यहाँ पे ककारिया को भी बना सकते हैं। देखिए इनको बनाने का रीज़न जो है वो सिंपल सा है वाइस कैप्टन, क्योंकि किसी भी मैच में चार या दो विकेट ले पाएंगे या फिर एक भी विकेट नहीं लेंगे। तो इनके अगर मैं आपको परफॉर्मेंस दिखाऊँ तो देखिए आप कुछ जो मैचेस हैं वहाँ पर देखिए ये बिल्कुल वीक नज़र आ रहे हैं, जो इनके दो मैचेस आखिरी के गए हैं तो यहाँ वहाँ पर ये बिल्कुल भी विकेट नहीं ले पाए हैं। तो अगर ये विकेट निकालेंगे तो दो से तीन विकेट आराम से निकालेंगे, वरना ये फ्लॉप हो जाएंगे। बाकी महमूद की मैं बात करूँ, ये भी अच्छी खासी परफॉर्मेंस नहीं दे पाए हैं, तो आप चाहें तो यहाँ पर इनको बना सकते हैं, ककारिया को रिस्क लेकर इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं, क्योंकि जो टीम बीसीसी है वो एक स्ट्रॉन्ग टीम भी है और अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे वाइस कैप्टन के। तो मैं अपनी इस टीम को सेव कर देता हूँ। एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू देख लें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें, जहाँ पर भी आप लोग प्ले कर रहे हो वहाँ पर जाकर आप लोग हमारी इस टीम को यूज़ कर सकते हैं और इसके साथ विन कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करूँगा आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हो, पहली बार मेरे चैनल्स की वीडियोस को वॉच कर रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में जो घंटा है उसको ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर ये काम कर लेना। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, जो भी मेरी फाइनल टीम होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर दी जाएगी, जहां पर करंटली भी चार हज़ार से ज़्यादा मेंबर्स हो चुके हैं और रोज़ाना वो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम का फ्री में प्रॉफिट उठा रहे हैं। तो आप लोग भी मैं बाकी मेंबर्स की तरह फ्री टीम का प्रॉफिट उठाना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से ज़रूर ज्वाइन हो जाना। इसका जो लिंक है वो मैंने आपको कमेंट सेक्शन में दे रखा है, तो आपको कमेंट सेक्शन में जाना है। जो सबसे पहले नंबर पे कमेंट होगा, जो टॉप पे कमेंट होगा, जो कमेंट पिन किया गया होगा, वो मेरे चैनल का लिंक होगा, जिस पर क्लिक करते सीधा आप लोग हमारे चैनल पर पहुंच जाएंगे और बाकी मेंबर्स की तरह फ्री टीम्स का प्रॉफिट उठा पाएंगे। अगर लिंक वर्क ना करे तो कमेंट में आपको चैनल का नेम भी मिल जाएगा, जिसको सर्च कर कर भी आप लोग हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। तो हमारे चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है और आपके लिए बिल्कुल फ्री भी। तो भाइयों मैं मिलूंगा आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जितने भी मैचेस हैं जहाँ भी आप इन्वेस्ट करें ऑलवेज विन करें हमारी टीम मैनेजमेंट से, हमारी टीम कॉम्बिनेशन से। तो मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।